तो welcome my dear friends and students, I hope आप सभी की दिवाली बहुत अच्छी गई है, आपने बहुत अच्छे से सेलिब्रेट किया और आप फुली एक्साइटेड हो उसी मूड को कैरी ऑन करते हुए। और हमारे फिफ्थ सेशन की तरफ आप आए हैं जिसमें हम आज भी डिस्कस करेंगे प्रीवियस ईयर की वोकैब जो SSC के वेरियस एग्जाम्स में पूछी गई है। You guys already know ये सीरीज़ हमारी चल रही है, इसी के साथ ईडियम्स की सीरीज़ भी है और वोकैब की और पोर्शंस की भी सीरीज़ है। आप सभी उन वीडियोस को देख सकते हो, प्लेलिस्ट हमारे चैनल पर अवेलेबल है। अगर आप चैनल पर नए हो तो प्लीज़ लाइक कमेंट शेयर कर देना अगर आपको कुछ भी सीखने को मिले इस वीडियो से। और इसी के साथ आपको ऑलरेडी पता है कि मैं विकास आपके सामने UC LIVE YouTube channel पे आपको इंग्लिश करवा रहा हूँ और उसी सीरीज़ को कंटिन्यू करते हुए चलिए आज का सेशन स्टार्ट करते हैं। ये सेशन इसमें भी हम अराउंड ट्वेंटी synonyms पर ही फोकस रखेंगे अभी के लिए। इस बार भी मैं आज के सेशन में synonyms इसलिए डाल रहा हूँ क्योंकि ये कुछ बेसिक से हैं, इनका मीनिंग आपको ऑलरेडी पता होगा। बाकी कुछ जो रिमेनिंग रहेगा, जो टफ पोर्शन रहेगा वो मैं आपको एक्सप्लेन करूंगा, बट मोस्टली ये सब इजी है। Synonyms पे ही फोकस रखते हैं। नेक्स्ट वीक हम देख लेंगे पूरे का पूरा वीक antonyms पे फोकस कर लेंगे। तो चलिए वीडियो को स्टार्ट करते हैं और चलिए फर्स्ट देखते हैं हमारे पास अब क्या है। कंटिन्यू करते हुए फोर्टी तक हम कर चुके थे, वन टू फोर्टी हमारे synonyms हो चुके हैं और ये हमारे पास फोर्टी फर्स्ट है। इसके अंदर भी सेम वैसे ही है, ये SSC की एसआई सेटिंग का ट्वेंटी ट्वेल्व का क्वेश्चन है जिसमें आपको अगेन वही है, in the following questions out of four alternatives choose the meaning of the given word which expresses the best meaning. तो देखिए आपके पास जो वर्ड है, सबसे पहला आपके पास आज के लिए जो वर्ड है इनडिस्क्रिमिनेट है। आप डिस्क्रिमिनेशन तो बहुत बारी सुनते हो, discrimination, I was discriminated on the basis of my colour, example, uh, there is a gender discrimination. So discrimination actually होता क्या है? डिस्क्रिमिनेशन होता है जब हम किसी के साथ भेदभाव करते हैं। डिस्क्रिमिनेट का मतलब होता है भेदभाव करना। इनडिस्क्रिमिनेट ये एक एडजेक्टिव है। अब अगर आप बात करते हैं भेदभाव की, डिस्क्रिमिनेटेड, यहाँ पर डिस्क्रिमिनेट वर्ब बनेगा। अब यहाँ पर आपके पास इनडिस्क्रिमिनेट है, इसका मीनिंग क्या होगा? इन लगा है तो इसका अपोजिट होगा ही ऑब्वियसली। तो अगर हम डिस्क्रिमिनेट में क्या कर रहे हैं, भेदभाव कर रहे हैं, तो इनडिस्क्रिमिनेट में क्या होगा? हम कोई भेदभाव नहीं करेंगे, किसी को स्पेशल ट्रीटमेंट नहीं मिलेगा, सब कैसे होंगे? Random, common, without any order, orderless भी हो सकते हैं, सब सिचुएशन केओटिक भी हो सकती है, मतलब सब चीज़ बिखरी हुई है, तहस नहस हो रखा है, वहाँ पे कोई पर्टिकुलर लॉ एंड ऑर्डर नहीं है। या ये लगा लो कि हम किसी को कोई स्पेशल ट्रीटमेंट नहीं दे रहे, किसी को ज़्यादा बेनिफिट्स नहीं दे रहे, सब चीज़ें हमारे लिए इक्वल हैं और वो क्या हो जाएगा? इनडिस्क्रिमिनेट। अब इसके लिए आपके पास ऑप्शंस क्या क्या हैं? इंस्टेंट, सेंसिबल, डिस्क्रीट और अनडिफरेंशिएटेड। अब आप क्या करते हो, जनरली क्या होता है, आपने डिफरेंशिएटेड भी पढ़ा होगा, ये भी बहुत कॉमन वर्ड है।
जनरली जब आप स्कूल्स के एग्जाम देते थे ना और आपके पास डिफरेंस बिटवीन आता था, जब आप टू कॉलम्स बना के थिंग्स को डिफरेंशिएट करते थे, डिफरेंशिएट का मतलब क्या होता है, उनके बीच का डिफरेंस निकालना, किसी को फेवर करना किसी को फेवर ना करना। अब यहाँ पर अनडिफरेंशिएट का मीनिंग क्या होगा, जब हम किसी में कोई डिफरेंस नहीं निकाल रहे, डिफरेंस नहीं निकाल रहे, सब चीज़ कैसी है, रैंडम है अगेन, या सब चीज़ें कैसी हैं, कॉमन है, सब चीज़ों को इक्वल इंपॉर्टेंस मिल रही है, मतलब किसी को कोई ज़्यादा इंपॉर्टेंस या कम इंपॉर्टेंस नहीं मिल रही। तो ऑब्वियसली मुझे इनडिस्क्रिमिनेट का सिनोनिम चाहिए। इनडिस्क्रिमिनेट का मतलब था कि सभी चीज़ें इक्वल हो, तो ऑब्वियसली इसका सिनोनिम क्या बनेगा, अनडिफरेंशिएटेड, मतलब जिसमें हम कोई एक पर्टिकुलर ऑर्डर फॉलो नहीं कर रहे, सब एक जैसे ही है। इंस्टेंट का मतलब होता है एकदम से उसी टाइम पर। सेंसिबल जो काफ़ी समझदार हो। डिस्क्रीट, डिस्क्रीट का मतलब भी उसी सेंस में होता है जो सेंसिबल सेंस में होता है। डिस्क्रीट का ये होता है कि जब आप किसी को ना ज़्यादा शोर शराबा करके कोई बात नहीं बताते, नॉर्मल वे में कोई बात बता देते हो, मतलब एक हिडियस वे में, सीक्रेटिव वे में, मतलब जब किसी के सीक्रेट्स को अपने पास रखते हो या अपने सीक्रेट्स उसको बताते हो पर डिस्क्रीट वे में, जिससे क्या होता है कि बाहर के किसी पर्सन को नॉलेज ना मिले, तो वो तो एक डिस्क्रीट हो गया। सेंसिबल और डिस्क्रीट दोनों सेम ही होते हैं। ऑब्वियसली क्या रहता है, जनरली ये सेम सेंस कैरी करते हैं। अगर आप किसी चीज़ को सेंसिबली अंडरस्टैंड कर रहे हो तो आप उसको डीपली समझोगे ना, ये तो नहीं कि शोर शराबा करोगे या हर किसी को बताने लग जाओगे कि नहीं भाई ऐसे होगा ऐसे होगा, या अपनी मतलब उस चीज़ को समझना पोलाइट वे में, डिस्क्रीट वे में। चलिए ये बहुत सिंपल सा वर्ड था, इसी को कंटिन्यू करते हैं और हमारे पास नेक्स्ट है फोर्टी सेकेंड वर्ड जो कि है लिटरल। लिटरल जो वर्ड है ना, ये बहुत सिंपल वर्ड है, ये भी आपको ऑलरेडी पता है, ये भी ऐसा है कि ट्वेंटी ट्वेल्व वाली सेटिंग में ही है। लिटरल का मीनिंग जैसे सपोज करो ही लिटरली, एग्जाम्पल के लिए सपोज करो मैं वर्ड देता हूँ आपको और इसमें आप मुझे इसका मीनिंग गेस करके बताना कि क्या रहेगा। He literally called out my name, he literally called out my name. अब लिटरली और फिगरेटिवली, देखिए लिटरल के लिए ना आपके पास होता है फिगरेटिवली। अब दोनों में डिफरेंस क्या होता है, he literally called out my name का मतलब क्या होगा, उसने एग्जैक्टली मेरा नेम बोला, मतलब पूरा प्रॉपर मुझे बुलाया। अब फिगरेटिवली का मतलब, अब एक सेंस में सपोज करो मैं आपको एक एग्जांपल देता हूँ, जैसे he is red like fire. अब यहाँ पर रेड लाइक फायर का मीनिंग क्या होगा, ये जो बात आप बोल रहे हो ना, ये एक फिगरेटिव बात है, आप यहाँ पर कंपैरिजन कर रहे हो, मतलब कि वो गुस्सा है, वो फायर के जैसे लाल हो रखा है, या ये कुछ भी और एग्जांपल लगा लो। बेसिकली जब आप एक दूसरा एग्जांपल कैरी करके जस्ट अपनी बात को एक्सप्लेन करना चाहते हो ना मेटाफर का यूज करके, वो क्या होता है, वो फिगरेटिव बात है, उसका मीनिंग कोई एग्जैक्ट मीनिंग नहीं है। अब सपोज करो मैं तुमको एक और एग्जांपल दूं, फायर इज रेड।
अब यहाँ पर लिटरली यहाँ पर हम कलर की बात कर रहे हैं कि रेड है, तो इसका मीनिंग क्या है? या सपोज करो आयरन इज रेड या hot iron is red. Basically literal का मीनिंग क्या होता है? लिटरल एक एडजेक्टिव है, इसका मीनिंग भी क्या होता है? इसका मीनिंग होता है जब आप अपनी बात को ना एग्जैक्टली बता रहे हो बिना कोई नाप तोल के, मतलब एग्जैक्टली का मतलब नाप तोल गई, मतलब कोई फालतू की बात ना करके आप डायरेक्टली जब अपनी वर्ड टू वर्ड बात रखते हो ना, जिसमें आप अपना मीनिंग पूरा प्रॉपरली बता दो, वो क्या है? वो लिटरल है। अब यहाँ पे बाकी के मीनिंग्स, अब बाकी के वर्ड्स देख लेते हैं हमारे पास क्या अवेलेबल है। वर्बेटम, फॉर्मल, आइडियलिस्टिक और आउटडेटेड। अब देखिए आउटडेटेड से स्टार्ट करते हैं। आउटडेटेड एक ऐसी चीज़ होती है जो अब यूज़ नहीं होती। जनरली इसका एग्जांपल ले लो, जब आप व्हाट्सएप को, आपके पास आपके फ़ोन में व्हाट्सएप होगी है ना, अब व्हाट्सएप को लेट्स से आपने टू या थ्री मंथ्स अपडेट नहीं किया, तो वो क्या होता है, वो ना एक मैसेज शो करते हैं कि this, this version of WhatsApp will be outdated in thirty days. उसका मीनिंग क्या है कि वो ना एक्सपायर हो जाएगी, वो आगे यूजफुल नहीं रहेगी, वो ऑब्सोलीट हो जाएगी। सो, आपके पास बहुत सारे वर्ड्स हैं। आउटडेटेड का मीनिंग क्या होता है? एक ऐसी चीज़ जो आगे आप फ्यूचर में यूज़ नहीं कर सकते, तो आउटडेटेड, एक्सपायर्ड, ऑब्सोलीट, ये सभी कहें इसका सिनोनिम है। तो the thing which is not currently used. Idealistic, idealistic का मतलब क्या होता है? एक ऐसी चीज़ जिसको आप ना एग्जैक्टली चाहते हो कि वो वैसी हो, जो आपके माइंड के अंदर एक इमेज बनी हुई है ना, अगर आप उस इमेज को इम्प्लीमेंट करके कोई चीज़ खरीदते हो तो वो आइडियलिस्टिक है। आइडियलिस्टिक का मतलब क्या है? जो रियल है, जो यूजफुल है, जिसको आप यूज़ कर सकते हो, अपने प्रैक्टिकल है वो, जो चीज़ें आप रियल लाइफ में यूज़ कर सकते हो वो सभी आइडियलिस्टिक थिंग्स हैं, जो बिल्कुल एग्जैक्ट हैं, वर्ड राइट हैं आपके लिए। फॉर्मल, ये रियल थिंग्स होंगी। फॉर्मल, फॉर्मल क्या होता है? फॉर्मल आपकी अप्रोच भी हो सकती है, बेसिकली ऑफिशियल अप्रोच, या बेसिकली आपकी क्लोथिंग भी हो सकती है फॉर्मल, फॉर्मल वे भी हो सकता है बात कर, बात करने का। तो फॉर्मल का मतलब क्या है? जिसमें आप एक प्रॉपर पोलाइट वे कैरी करते हो, जो फॉर्मली आप किसी इंस्टीट्यूशन में, बड़े-बड़े ऑफिसेज में बेसिकली वहाँ पर यूज़ करते हो। एक ऐसी वर्डिंग जो आप नॉर्मली फ्रेंड्स में नहीं, अपने सीनियर से बात करने के लिए यूज़ करोगे, वो सभी क्या है? वो फॉर्मल थिंग्स है। अब इसके बाद बात आती है वर्बेटिम की। वर्बेटिम को अगर मैं ब्रेक करूँ ना, वर्ब, वर्ब क्या होते हैं? वर्ब तो आपको पता ही है ना, जो भी वर्ड्स जिनसे हम एक्शंस को डिनोट करते हैं। वर्बेटिम क्या होता है? ये ना बात करने का तरीका है। जब आप अपने वर्ड्स को एग्जैक्टली बोलेंगे ना, बिना कुछ एक्स्ट्रा बोले, वो वर्बेटिम होगा और वही आपका क्या है? लिटरल का सिनोनिम। सो लिटरल का सिनोनिम आपके पास क्या है? वर्बेटिम। चलिए अब हम आगे चलें, हमारे पास नेक्स्ट है इंट्रिकेट। अब इंट्रिकेट क्या होता है? ये एक एडजेक्टिव है। लेट्स से मैं आपको एग्जांपल देता हूँ। The sums from the test were too intricated, sorry, Were too intricated for me to understand. Understand के लिए थोड़ा सा डिफरेंट वर्ड यूज करूँ तो कॉम्प्रीहेंड। मतलब जो सम्स हमारे टेस्ट में से आए थे ना वो कुछ ज़्यादा ही इंट्रिकेटेड थे मुझे समझने के लिए या उनको कॉम्प्रीहेंड करने के लिए। अब आप समझ गए होंगे यहाँ पे इंट्रिकेटेड का मीनिंग क्या निकल रहा है। तो इंट्रिकेटेड का मीनिंग होता है कॉम्प्लिकेट, मतलब काफ़ी डिफिकल्ट। जो चीज़ हार्ड टू अंडरस्टैंड है ऑब्वियसली वो कॉम्प्लिकेटेड थिंग है। पजलिंग क्या होता है, जिसमें आप पजल्ड हो जाएं, मतलब आपको चीज़ तो समझ आ रही है पर आप कंफ्यूज हैं। कंफ्यूज होना और ना समझने में डिफरेंस है। सपोज करो आपके पास एक ऐसी चीज़ आ जाए, सपोज करो मैं तुमको बोलता हूँ बाय मंथली। बाय मंथली आपके पास एक वर्ड है। अब मुझे इसका मीनिंग बताइए क्या होगा। बाय का मतलब आप समझ जाएंगे टू है, मंथली का मतलब मंथ के अंदर है ना। तो अब इसके अंदर टू मीनिंग्स निकल सकते हैं, कैसे कैसे। ट्वाइस अ मंथ भी हो सकता है, मतलब कोई एक चीज़ जो दो महीने में एक बार होती है, या हैपनिंग इन टू मंथ्स, या ये भी हो सकता है बाय मंथली है ना, इसका मीनिंग एक ये भी निकल सकता है वंस इन टू मंथ्स। मतलब एक ऐसी चीज जो दो महीने में एक बार हो या एक महीने में दो बार हो, उसके लिए जो वर्ड रहेगा ना वो बाय मंथली ही है। अब यहाँ पर आप क्या है, आप इसके मीनिंग से पजल्ड हैं, आप कंफ्यूज हैं, आप कॉम्प्लिकेट नहीं कह सकते इसको, क्योंकि आपको समझ तो आ गया उसका मीनिंग, पर यहाँ पर ये जो टर्म है ना ये है एक एम्बिग्यूअस टर्म। एम्बिग्यूअस टर्म का मतलब क्या होता है, एक ऐसी टर्म जिसके ना मोर देन वन मीनिंग्स होते हैं। बाय मंथली आपके सामने अवेलेबल ही है, ये भी एक एम्बिग्यूअस टर्म है। इसका मीनिंग क्या होता है, एक ऐसी चीज जो ना जिसके मोर देन वन मीनिंग निकले। तो ये आपके पास एम्बिग्यूअस एक उसी का ही, मतलब बाय मंथली एक उसी का एग्जाम्पल था। अब ये जो चीज़ है ये पजलिंग थिंग है, बट इसको मैं ऐसा नहीं कह सकता ये काफ़ी कॉम्प्लिकेटेड हो। तो आपको मीनिंग ढूंढना था, मीनिंग आपके सामने अवेलेबल था, कॉम्प्लिकेटेड इसका मीनिंग है। असर्टिव, असर्टिव जिसको आप इजीली समझ जाओ, इल्यूसिव भी असर्टिव जैसे ही होता है जो काफ़ी इजी टू अंडरस्टैंड हो, जिसका मीनिंग बहुत आसानी से आपको मिल जाए, इल्यूसिव। चलिए अब आगे देखते हैं फोर्टी फोर्थ में हमारे पास क्या अवेलेबल है। एक्सपीडिशियसली। सो एक्सपीडिशियसली का मीनिंग क्या होता है, expeditious, expedite, expedite, sorry, expedite का मीनिंग क्या होता है? एक्सपीडाइट का मतलब होता है किसी चीज को फिगर आउट करना रियल टाइम में, फिगर आउट करना क्विक वाली सेंस में। सो एक्सपीडिशियसली का मीनिंग क्या होगा, एक ऐसी चीज जो आप बहुत जल्दी कर रहे हो, क्विकली इसका सिनोनिम है, ये एक एडवर्ब है। अब यहाँ पर आपको इसके बाकी के मीनिंग्स मैं आपको जल्दी से बता देता हूँ, बहुत सिंपल सा वर्ड था। एक्सपीडिएट का मतलब होता है किसी चीज़ को वेरीफाई करना भी। सो याद रखना एक्सपीडाइट का मतलब वेरीफाई भी होता है। आगे देखिए, अब यहाँ पर आपके पास जो इसके मीनिंग्स बनेंगे, रूडली कोई चीज़ गुस्से में करना, जेंटली किसी चीज़ को नॉर्मल रखना, जेंटल रखना। मीकली, मीकली का मतलब क्या होता है? मीकली का मतलब होता है जो काफ़ी शाय है, हम्बल है। कोई भी काम नॉर्मल से जो करता है वो मीकली, शाय और हम्बल होता है। रूडली, रूडली का मतलब गुस्से से करना, एंग्रीली। आई होप आपको ये बात क्लियर है और बहुत सिंपल से वर्ड से। चलिए अब हम आगे देखते हैं हमारे पास नेक्स्ट क्या है। इडियोसिंक्रेसिस। इडियोसिंक्रेसिस का मीनिंग क्या होता है? ये है आपके पास एक नाउन। इसका जो मीनिंग होता है ना, इसका मीनिंग होता है ऑडिटीज। ऑडिटीज या इसको आप ये कह सकते हो वियर्ड थिंग्स, चैलेंजेस भी हो जाता है कभी-कभी। ऐसी चीज़ें जो नॉर्मल नहीं है वो सभी क्या होंगी? ऑडिटीज, वियर्ड थिंग्स, चैलेंजेस, ये सभी क्या हैं? ये आपके इडियोसिंक्रेसिस के SYNONYMS हैं। अब यहाँ पर आपको चेक करना है तो मीनिंग्स देख लेते हैं जल्दी से। डिमांड्स, जो आपकी डिमांड्स है, नीड्स, वही डिमांड्स जो आप चीज़ चाहते हो, नीड्स आपकी ज़रूरतें हैं, आइडियोलॉजीज जो आपकी थिंकिंग है, जो आप माइंड में सोचते हो किसी चीज़ को लेकर, वो आपकी क्या है, वो आइडियोलॉजीज हैं। इसेंट्रिसिटीज़, इसेंट्रिसिटीज़ का मीनिंग क्या होता है? आपकी एक ऐसी हैबिट जिसमें ना आप अप, बहुत अजीब सी स्ट्रेंज हैबिट जिसमें आप ना उसी चीज़ को फॉलो करते हैं, आप किसी और को नहीं। मतलब एक ऐसी हैबिट जो आपके लिए बहुत अजीब है, वो सभी क्या होंगे? वो इसेंट्रिसिटीज़ होंगे। तो स्ट्रेंज और ऑडिटीज़ दोनों सिनोनिम है, और इडियोसिंक्रेसिस का भी सिनोनिम क्या बनेगा? इसेंट्रिसिटीज़। आई होप आपको ये बात क्लियर है, समझ आ गया मीनिंग, बहुत ईजी सा था। चलिए अब आगे 46 देखते हैं हमारे पास 46 में क्या है। तो हमारे पास अब जो नेक्स्ट वर्ड है वो है अप्राइज। अप्राइज क्या होता है? ये भी एक आ, ये एक एक्चुअली वर्ब है। अब अप्राइज का मीनिंग क्या होता है? जब आप किसी को ना किसी बात के लिए इन्फॉर्म करें। अप्राइज का मीनिंग होता है किसी को इन्फॉर्म करना उस बात के लिए, मतलब, मतलब बताना, अप्रीहेंड करना, डीब्रीफ करना। डीब्रीफ भी इसी से राइम करता है, सॉरी इसका सिनोनिम है। अब यहाँ पर मीनिंग क्या है अप्राइज का? किसी को इन्फॉर्म करना, इन्फॉर्म आपके पास अवेलेबल ही है। बाकी के मीनिंग्स देखें तो प्रेज, किसी की प्रेज करना होता है, प्रशंसा करना होता है। कंसील, कंसील से किसी कोई, कंसील का मतलब क्या होता है? किसी से कोई चीज़ को छिपाना, हाइड करना। क्लोक, मास्क भी हो सकता है, किसी चीज़ को कवर करना भी हो सकता है। बहुत सारे SYNONYMS निकलते हैं कंसील के। असेस, असेस का मीनिंग क्या होता है? किसी चीज़ को एनालाइज करना, समझना, उस चीज़ को समझना। तो ये असेस है। असेस करते हो ना जब अगर कोई आपको सपोज करो कोई चीज़, कोई एक रिटर्न और डॉक्यूमेंट गिवन है, जब आप उसको पढ़ के अच्छे से समझो, वो क्या होता है, वो है उसको असेस करना, समझना, कॉम्प्रीहेंड करना, वो सब कुछ। पर यहाँ पर वर्ड था अप्राइज, अप्राइज का मतलब है इन्फॉर्म करना, तो इसका बी ऑप्शन करेक्ट है और वही इसका आंसर है। चलिए हम फोर्टी सेवेंथ की तरफ चलें और देखें हमारे पास फोर्टी सेवेंथ में क्या है। फोर्टी सेवन जो हमारे पास है वो है पीरियोडिक। पीरियोडिक क्या होता है? अब सपोज करो इसको मैं तुम्हें ऑसिलेशन, अब जैसे पेंडुलम होता है, पेंडुलम का मोशन कैसा होता है? पीरियोडिक मोशन है ना, टू एंड फ्रो। पेंडुलम पता है ना, झूलता है वो। तो जो चीज एक फिक्स्ड इंटरवल पे हो ना, फिक्स्ड इंटरवल पे, वो चीज कैसी है? वो एक पीरियोडिक थिंग, थिंग है। पीरियोडिक का मतलब जो एक फिक्स टाइम पर होता रहे रेगुलरली। अब अगर मैं एक पेंडुलम को एक पॉइंट पर लाकर ड्रॉप करूंगा तो वो ऑसिलेट करता रहेगा ना, ऑसिलेशन में रहेगा वो। तो वो क्या, वो उसका पीरियोडिक मोशन है ना, पहले आगे जाएगा फिर पीछे आएगा, फिर आगे जाएगा फिर पीछे आएगा, तो पीरियोडिक वे में घूम रहा है। तो पीरियोडिक का मतलब है एक रेगुलर इंटरवल पर होने वाली चीज़, तो रेगुलर इसका सिनोनिम है। ओकेजनल का मतलब होता है जो कभी-कभी होता है, इनफ्रीक्वेंट का मतलब ये होता है जो कभी-कभी होता है। तो ओकेजनल और इनफ्रीक्वेंट आपस में सिनोनिम है और वो पीरियोडिक का एंटोनिम बनेगा। जो रेगुलर इंटरवल पे ना हो वो अनपीरियोडिक केस बनेगा, और या वो इनफ्रीक्वेंट होगा या ओकेजनल होगा। कॉन्टिन्यूअस, कॉन्टिन्यूअस होता है जो चीज़ फिक्स्ड है, जो कॉन्टिन्यू ही है, जो मतलब प्रॉपर एक गिवन टाइम पर ही चल रहा है, कोई फिक्स इंटरवल पर नहीं, वो चल ही रहा है, कॉन्टिन्यू ही है, तो वो क्या बन जाएगा? कॉन्टिन्यूअस। बस इस केस में पीरियोडिक की बात थी, पीरियोडिक क्या होगा? रेगुलर। चलिए अब हम आगे देखते हैं, हमारे पास नेक्स्ट वर्ड क्या है, फोर्टी एट, फोर्टी एट ग्रूसम। ग्रूसम एक बहुत अच्छा वर्ड है। ग्रूसम जनरली हम यूज कहाँ करते हैं? <coughs> सॉरी, ये भी एक एडजेक्टिव है। ग्रूसम का मीनिंग क्या होता है? एक ऐसी चीज जो काफी दर्दनाक है, मतलब जिसको आप नॉर्मली देख नहीं सकते। आप अगर उस चीज को देखोगे ना तो आपको बहुत दुख लगेगा, मतलब एक सेंस में ऐसी जो काफी डिस्गस्टिंग थिंग है, डिस्गस्टिंग है, इरिटेटिंग है, मतलब एक ऐसी चीज जो देखने वाली नहीं है, आप उसको देखना नहीं चाहते। तो ग्रूसम का कभी-कभी मतलब जो होता है ना वो दर्दनाक भी होता है, एक सेंस में हॉरिबल, जो काफ़ी गंदा हो, काफ़ी बेकार हो, काफ़ी बुरा हो, वो हॉरिबल का केस है। हॉरिबल के लिए अब यहाँ पे आपको synonyms देखने हैं, तो सलन, एग्जॉस्टिंग, इंसल्टिंग और हिडियस। सलन का मीनिंग क्या होता है? एक सेंस में हैप्पी। एग्जॉस्टिंग, एग्जॉस्टिंग का मीनिंग होता है थक जाना, जब आप बहुत थक जाओ। इंसल्टिंग, जब आप किसी की इंसल्ट कर रहे हो। हिडियस क्या होता है? हिडियस एक ऐसी चीज़ होती है जो कि ना आप देख नहीं सकते उसको, मतलब वो काफ़ी बुरी है, काफ़ी डिस्कस्टिंग है, हॉरिबल है। तो ग्रूसम का सिनोनिम क्या निकलेगा आपके पास? हिडियस। हिडियस इसका सिनोनिम है और आपको यही निकालना था। चलिए अब हम आगे देखते हैं फोर्टी नाइन्थ, उसमें क्या है? एबनॉर्मल। एबनॉर्मल का मैं अपोजिट बता देता हूँ आपको, नॉर्मल होता है। तो यहाँ पर आप देख लो आपके पास अब क्या क्या बनता है। एबनॉर्मल, पैरानॉर्मल, और नॉर्मल, तीनों में डिफरेंस क्या है? नॉर्मल होता है जो चीज़ नॉर्मल आपको आसानी से दिख जाती है। एबनॉर्मल जो चीज़ आपको एक्चुअली नॉर्मली ना दिखने को मिले, मतलब वो अजीब हो, नॉर्मल ना हो। पैरानॉर्मल, पैरानॉर्मल मतलब कभी-कभी क्या होता है, एक ऐसी चीज़ जिसमें ना आप ऐसी चीज़ों को इंक्लूड करो, पैरानॉर्मल एक्टिविटीज़ होती हैं, ये आपने सुना होगा, मूवी भी है पैरानॉर्मल। पैरानॉर्मल में क्या होता है, जब ना गोस्ट, भूत टाइप का स्ट्रक्चर बीच में इंक्लूडेड हो, मतलब एक ऐसी पावर जिसको आप नॉर्मली कॉम्प्रिहेंड नहीं कर सकते, वो पैरानॉर्मल एक्टिविटी है। नॉर्मल जो काफ़ी नॉर्मल है, और एबनॉर्मल जो चीज़ नॉर्मल नहीं है, यूजुअली नहीं होती वो, तो इसका सिनोनिम क्या बनेगा? अननेचुरल। अग्रेसिव होता है गुस्से वाला, यूनिक होता है खुद में एक। इनफॉर्मल जो फॉर्मल ना हो, है ना, जैसे आप लेटर्स की भी बात करते हैं, इनफॉर्मल लेटर्स होती हैं ना जो आप अपने फ्रेंड्स या रिलेटिव्स को भेजते हो, जो आप नॉर्मली किसी को एक्सचेंज कर रहे हो, बातचीत कर रहे हो, अपने फ्रेंड्स में की गई बात वो क्या है, वो आपकी इनफॉर्मल बात है। जब आप किसी बड़े इंस्टीट्यूट में बात करते हो, किसी ऐसे पर्सन से बात करते हो जो काफ़ी हायर लेवल पर है, आपका बॉस है, आपका सीनियर है, वो क्या होगा, वो फॉर्मल टॉक होगी। अननेचुरल जो चीज़ नेचुरल नहीं है या काफ़ी एबनॉर्मल है। पैरानॉर्मल में तो भूत रिलेटेड थिंग्स आती हैं जिनको आप कॉम्प्रीहेंड नहीं कर पाते। चलिए अब इसी के साथ हम अपने फिफ्टीएथ पे चलते हैं, उसमें देखते हैं हमारे पास क्या अवेलेबल है। वीनल, वीनल क्या होता है? वीनल का मीनिंग होता है, ये पहले तो बात ये एक एडजेक्टिव है। अब सपोज करो मैं इसको एग्जांपल के थ्रू बताता हूँ, मीनिंग गेस करना। वीनल पॉलिटिशियन वॉज इम्प्रिजेंट, तो आप गेस करिए मीनिंग क्या हो सकता है। करप्ट, कॉम्प्रिहेंसिबल, लिजिबल और फॉरगिवेबल। मीनिंग देख लेते हैं उसी के according. Venal politician was imprisoned. Venal का मतलब होता है एक करप्ट पॉलिटिशियन, या बेसिकली पॉलिटिशियन नहीं, कोई भी पर्सन हो सकता है जो करप्ट है, मतलब वो ब्राइब लेता है, रिश्वत लेता है, अपना काम ढंग से नहीं करता, हर चीज़ के लिए उसको पैसे चाहिए। करप्ट आप किसी भी तरह से, ज़रूरी नहीं कि मनी से रिलेटेड करप्ट है, बेसिक बस बात इतनी सी है कि आप उसको ना अपना, अगर आपको कोई काम उससे करवाना है ना, तो वो किसी ना किसी तरीके की ब्राइब तो आपसे लेगा, चाहे वो मनी से रिलेटेड ब्राइब ले या वो किसी और तरीके से करप्ट हो, मतलब वो करप्ट तो है। अब करप्ट का जो खुद में मीनिंग होता है ना, करप्ट का मीनिंग अलग अलग वेज में भी होता है। जैसे आप फाइल को लेते हो, कोई भी कंप्यूटर पे फाइल कभी कभी वो ख़राब हो जाती है ना, आप उसको कहते हो फाइल करप्ट हो गई है। करप्ट का मतलब एक्चुअली में क्या होता है, ये होता है हॉलो, मतलब जिसकी कोई इंटेग्रिटी नहीं है, मतलब वो सेल्फ एस्टीम नहीं है उसकी, वो एक सेंस में कुछ भी कर सकता है, उसको अप, मतलब उसको अपने मतलब देखो एस्टीम रिस्पेक्ट होती है बेसिकली, या आत्मसम्मान कहते हैं हिंदी में, वर्ड वो ढूंढ रहा था। तो जब इंटेग्रिटी की बात आती है ना, इंटेग्रिटी का मतलब क्या होता है, आपका आत्मसम्मान। उसको ना इस चीज़ की कोई फिक्र नहीं होती, इंटेग्रिटी है ही नहीं उसके पास, वो बस कुछ भी कर लेगा अपने मोटिव को अचीव करने के लिए। उसके लिए उसको चाहे किसी को भी डिसरिस्पेक्ट करना है, लॉज को बेंड करना है, मतलब लॉज को फॉलो नहीं करना, मोड़ना है, किसी तरीके से भी अपना काम कर, निकलवाना है ना, वो एक वीनल पर्सन है, वो एक करप्ट पर्सन है। करप्ट को जनरली ये मत समझना सिर्फ वो पैसे लेता है, करप्ट किसी भी वे में हो सकता है, वो बस उसको अपना काम निकलवाना है तो वो करप्ट होगा। अब मीनिंग देख लेते हैं बाकी के वर्ड्स के, सिनोनिम तो आपको ऑलरेडी दिख ही गया है, करप्ट इसका सिनोनिम है। बाकी के मीनिंग्स देखें तो हमारे पास वर्ड है कॉम्प्रिहेंसिबल। कॉम्प्रिहेंसिबल क्या होता है, जिस चीज़ को आप आसानी से समझ सकते हो। लिजिबल जो इजीली रीडेबल है, मतलब जिसको आप आसानी से पढ़ सकते हो वो लिजिबल है। फॉरगिवेबल जिसको आप माफ़ कर सकते हो, माफ़ करने के लिए आपके पास क्या है, फॉरगिवेबल। अब यहाँ पर बात आ रही थी इसकी, तो इसका सिनोनिम करप्ट है। कॉम्प्रिहेंसिबल अंडरस्टैंडेबल भी हो सकता है, लिजिबल का सिनोनिम रीडेबल भी हो गया, फॉरगिवेबल जो इजीली फॉरगिव होता है। तो ये आपके पास मीनिंग्स थे बाकी के वर्ड्स के। चलिए अब हम फिफ्टी फर्स्ट में देखते हैं हमारे पास क्या अवेलेबल है। तो फिफ्टी फर्स्ट कॉन्ज्यूरर। कॉन्ज्यूरर क्या होता है, यहाँ पे ना मैं आपको मूवी की तरफ लेके जाता हूँ। कॉन्ज्यूरिंग देखी होगी आपने, द कॉन्ज्यूरिंग, इसके थ्री पार्ट्स है ना, वन टू थ्री, उसी से रिलेट करता है द नन है ना, एनाबेल भी है इसी में, इन्हीं इसी मल, इसी वर्स मतलब कॉन्ज्यूरिंग वर्स के अंदर ही है वो। तो कॉन्ज्यूरिंग होता क्या बेसिकली, कॉन्ज्यूरर होता है एक ऐसा पर्सन, ये एक एडजेक्टिव है, कॉन्ज्यूरर होता है एक परफॉर्मर, सॉरी मैजिशियन। कॉन्ज्यूरर क्या करता है, वो ना मैजिक के थ्रू किसी भी चीज़ को अपने कंट्रोल में करता है। कॉन्ज्यूरिंग में भी क्या होता है, वो दोनों जो उसके लीड एक्टर और एक्ट्रेसेस हैं, द वॉरेंस जो हैं, वो क्या करते हैं, वो भी अलग-अलग टाइप की सुपरनैचुरल पावर्स को कॉन्ज्यूरर, कॉन्ज्यूरर करते हैं ना, उनको अपने वश में करते हैं, उनको फ्री करवाते हैं, है ना। आपने देखी होगी कॉन्ज्यूरिंग। तो कॉन्ज्यूरिंग का मतलब होता है एक ऐसा पर्सन, कॉन्ज्यूरर का मतलब एक ऐसा पर्सन होता है जो मैजिक के थ्रू किसी भी चीज़ को अपने कंट्रोल में लाए। तो मैजिशियन तो बनेगा कॉन्ज्यूरर का सिनोनिम। बात आई जेस्चर की। अब जेस्चर क्या होता है, जेस्चर ना एक रॉयल, रॉयल कोर्ट का क्लाउन होता है। बेसिकली एक ऐसा क्लाउन, एक ऐसा जोकर जो ना किंग और क्वीन या उनकी कोर्ट के अंदर उनके लिए परफॉर्मेंस देगा ना, वो एक जेस्चर होगा, जेस्टर होगा।
बात आई परफॉर्मर की। परफॉर्मर तो बेसिकली कोई भी टाइप का परफॉर्मर हो सकता है। ट्रिक्स्टर, ट्रिक्स्टर एक ऐसा पर्सन होता है जो किसी को धोखा देके अपना काम करवा ले। तो परफॉर्मर, ट्रिक्स्टर, जेस्टर और मैजिशियन। कॉन्ज्यूरर की बात थी, जब ये वर्ड आपको दिखे तो आपके माइंड के अंदर तो वही आएगा द कॉन्ज्यूरिंग। वहाँ पे कॉन्ज्यूरिंग में क्या था, कॉन्ज्यूरिंग में वो मैजिक की हेल्प ले रहे थे, तो ऑब्वियसली क्या बन जाएगा, मैजिशियन। तो इसका सिनोनिम क्या था, मैजिशियन। बहुत सिंपल सा वर्ड था ये, आई होप आप सभी का करेक्ट होगा। चलिए अब आगे देखते हैं हमारे पास फिफ्टी सेकंड में क्या है, इनवॉइस। यहाँ पर भी मैं आपको लेके जाता हूँ अमेज़न पे, या कोई भी एक ई कॉमर्स वेबसाइट ले लो, या बेसिकली कोई भी शॉप ले लो, ज़रूरी नहीं अमेज़न। लेट्स से आप एक लोकल शॉप पर गए, है ना, आपने कुछ चीज़ को परचेज किया, उसने आपको बिल दिया, है ना, वो जो बिल है ना, वो बिल क्या है, वो एक इनवॉइस ही तो है। इनवॉइस का मतलब क्या होता है, जो भी आपने थिंग को परचेज किया उसकी एक रिटर्न स्टेटमेंट की वो क्या क्या है। तो ऑब्वियसली आपको पता चल गया इनवॉइस एक नाउन है, इसका सिनोनिम क्या बनेगा, स्टेटमेंट। ऑब्वियसली वर्ड तो कोई भी बात होती है, साउंड तो कोई भी साउंड होती है, लैंग्वेज लैंग्वेज होती है, पर इनवॉइस क्या होता है, इनवॉइस टिपिकली बिल होता है, बिल को हम स्टेटमेंट भी बोलते हैं। जैसे टैक्स इनवॉइस होता है ना, टैक्स इनवॉइस आपको कितना टैक्स लग रहा है, वो स्टेटमेंट ही तो है एक सेंस में, आपको पूरा इन्फॉर्म किया जा रहा है ना कि वो कैसा है, तो इनवॉइस इनवॉइस है। चलिए अब फिफ्टी थर्ड में देखते हैं हमारे पास क्या है, अमीलियोरेट। अमीलियोरेट क्या है, ये एक एडजेक्टिव है, सॉरी वर्ब है एक्चुअली यहाँ पर अमीलियोरेट। इसका मीनिंग क्या होता है, किसी चीज़ को इम्प्रूव करना, किसी चीज़ को अच्छा करना, मेक बेटर। तो इम्प्रूव इसका सिनोनिम है। अब यहाँ पे देख लो इम्प्रूव आपको दिख रहा है। डिग्रेड किसी चीज़ को डाउनग्रेड करना, कम करना, खराब करना, एंटोनिम हो जाएगा। मोटिवेट तो किसी पर्सन को मोटिवेट करना होता है, बट यहाँ पर हम किसी चीज़ को इम्प्रूव कर रहे हैं, अच्छा बना रहे हैं, तो मोटिवेट सिनोनिम नहीं होगा। और मोटिवेट तो हम किसी को इसलिए कर सकते हैं कि वो खुद में चेंजेस लाए, बट यहाँ पर बात हो रही है इम्प्रूव करने की, तो इम्प्रूव इसका सिनोनिम है। अग्री, किसी से अग्री करना, तो एग्री आप किसी भी सेंस में कर सकते हो, है ना, बहुत सिंपल सा वर्ड था। चलिए अब इसी के बाद हम आगे देखते हैं हमारे पास नेक्स्ट वर्ड क्या है, विली। विली क्या होता है, विली एक एडजेक्टिव है। विली का मीनिंग क्या होता है, एक ऐसा पर्सन जो काफ़ी कनिंग है। कनिंग का मीनिंग क्या होता है, क्लेवर, पर नेगेटिव वे में। मतलब वो अपना काम करने के लिए ना कोई भी मेथड अप्लाई कर सकता है। वो मेथड जो अप्लाई करेगा ना वो काफ़ी क्लेवर मेथड होंगे, पर वो बुरी चीज़ के लिए होगा। मतलब चाहे किसी को हार्म पहुंचाना है या सिर्फ अपना फ़ायदा देखना है, सामने का चाहे नुकसान होता रहे, वो फ़र्क नहीं पड़ता उसको। तो विली होता है कनिंग। कनिंग इसका क्या है, सिनोनिम।
वाइज तो समझदार होता है, समझदार की बात नहीं हो रही यहाँ पे, उस पर्सन की बात हो रही है जो अपने बेनिफिट के लिए कुछ भी कर सकता है, तो वो कनिंग पर्सन होगा। वाइज तो खाली समझदार है। एंग्री गुस्से वाला, स्टूपिड तो कुछ सेंस ही नहीं दे रहा, वो तो बिल्कुल ही अपोजिट है। तो विली का मीनिंग क्या हो जाएगा? कनिंग। चलिए इसका एक और सिनोनिम भी लिख सकते हो, शार्प भी लिख सकते हो, समवट क्लेवर भी लिख सकते हो। क्लेवर भी सिनोनिम बन सकता है, बट यहाँ पर कनिंग इसका सबसे अप्रोप्रिएट सिनोनिम था। आई होप आपको ये बात क्लियर है, इसमें कोई डाउट नहीं है, बहुत सिंपल सा सिनोनिम था। चलिए अब हम आगे देखते हैं, हमारे पास नेक्स्ट वर्ड है, उसका मीनिंग क्या है? टेमेरिटी। टेमेरिटी का मीनिंग क्या होता है? टेमेरिटी का मीनिंग होता है एक ऐसी चीज़ जो काफ़ी, लेट्स से ये एक एडजेक्टिव है, इसका मीनिंग क्या होता है? एक ऐसा पर्सन है, एक ऐसी थिंग, सॉरी नॉट एडजेक्टिव, ये नाउन है यहाँ पर, मतलब कोई एक ऐसी थिंग जो काफ़ी बोल्ड है या एक पर्सन काफ़ी बोल्ड है, बहादुर है, ब्रेव है, डेयरिंग है, ऑडेशियस है। ऑडेशियस नाउन चाहिए, ऑडेसिटी सिनोनिम, सिंप्लिसिटी जो काफ़ी कॉमन कॉमन सी चीज़ है। पॉसिटी का मतलब क्या होता है? पॉसिटी होता है कोई भी काम करने के लिए आपकी इच्छा जो आप काफ़ी डिले कर रहे हो। वैरिटी क्लेवरनेस होती है आपकी। तो आपको यहाँ पर सिनोनिम चाहिए था, ऑडेसिटी इसका सिनोनिम है। आई होप आपको ये बात क्लियर है, बहुत सिंपल सा मीनिंग था, टेमेरिटी हो चुका होगा। चलिए अब फिफ्टी सिक्स, फिफ्टी सिक्स की तरफ चलते हैं और उसमें देखते हैं हमारे पास क्या अवेलेबल है। एडवोकेट बहुत सिंपल सा वर्ड है, आप इसको बहुत बारी सुनते भी हो। कभी कभी एडवोकेट एक नाउन भी हो सकता है, एडवोकेट एक जब पर्सन की काम करेगा तो वो एक एडजेक्टिव बन जाएगा। अब एडवोकेट्स होते हैं वो करते क्या हैं? आपके पास एक क्रिमिनल है या एक सपोज करो इनोसेंट पर्सन है, उसका पक्ष जब कोर्ट में रखते हैं ना, वो उसके लिए एडवोकेट कर रहे हैं, वो खुद ही एडवोकेट है। जब आप एडवोकेट एक्शन की बात करोगे तो एडवोकेट एक वर्ब भी बन जाएगा। तो एडवोकेट वर्ब से आपको क्या सिनोनिम मिला उसका? कि आप किसी को सपोर्ट कर रहे हो, है ना, किसी का फेवर ले रहे हो। जब आप किसी का फेवर लोगे तो आप उसकी सपोर्ट में ही आओगे, सपोर्ट में आओगे तो क्या बन जाएगा? ऑब्वियसली सपोर्ट करना। प्रोनाउंस, प्रोनाउंस तो होता है किसी को बोलने का वे। प्रिडिक्ट, प्रिडिक्ट का मतलब होता है किसी चीज़ को गेस करना। और डिटरमिन, डिटरमिन तो होती है आपकी इच्छा, आप किसी काम को करने के लिए कितनी इच्छा ले रहे हो, तो वो आपके पास ऑब्वियसली वही केस बनेगा। चलिए अब हम अपने फोर्थ क्लास की तरफ चलें, फिफ्टी सेवन I guess, या प्रियम्बल। प्रियम्बल क्या होता है? जनरली आप कॉन्स्टिट्यूशन को जब रीड करते हो ना, कॉन्स्टिट्यूशन को, वहाँ पे प्रियम्बल होते हैं। अब प्रियम्बल क्या होता है? प्रियम्बल होता है ये सेट ऑफ इंस्ट्रक्शंस जो ना किसी चीज़ को इंट्रोड्यूस करने के लिए लिखी जाए, तो इसको आप इंट्रोडक्शन भी कह सकते हो। ऑब्वियसली इंट्रोडक्शन आपके पास सिनोनिम है। प्रियम्बल क्या होता है? बेसिकली इंट्रोडक्शन, जो सेट ऑफ रूल्स इनिशियली आपको प्रेजेंट किए जाए ना, वो सभी प्रियम्बल हैं जिनकी रिक्वायरमेंट सबसे ज़्यादा है।
तो इंट्रोडक्शन इसका सिनोनिम होगा, कंक्लूजन इसका एंड है। मीडिएशन, मीडिएशन क्या होता है? जब टू पार्टीज के बीच में कोई डिसएग्रीमेंट होता है ना, उस एग्रीमेंट को सेट, डिसएग्रीमेंट को सेटल करने के लिए हम मीडिएशन में, मतलब जो पर्सन एक मीडिएटर का काम करता है ना, मीडिएटर क्या होता है? एक ऐसा पर्सन जो दो डिस्प्यूट्स, दो पार्टीज के डिस्प्यूट को खत्म करवाए। वो जो मीडिएटर होगा, जो वो उस टाइम पर काम कर रहा है, वो क्या कर रहा है? वो मीडिएशन कर रहा है, मिडल मैन का काम कर रहा है, जिससे कि दो पक्ष की लड़ाई खत्म की जाए। और डेफिनेशन, डेफिनेशन तो किसी चीज़ को डिफाइन करना ही होता है ऑब्वियसली। मैं आपको सभी चीज़ों की डेफिनेशन ही तो बता रहा हूँ, मीनिंग क्या है। तो डेफिनेशन डिफाइन करना, preamble introduction, conclusion basically end, और मीडिएशन मिडल मैन का काम, जो दो डिस्प्यूट, जो दो पीपल की या दो पार्टीज की डिस्प्यूट को खत्म करवाए। चलिए अब इसी के साथ हम आगे देखते हैं हमारे पास नेक्स्ट वर्ड क्या है। Students are asked to collect for an important program by the principal, sorry collate है ये। अब स्टूडेंट्स को बोला जाता है कि वो प्रोग्राम के लिए इकट्ठे हुए जब प्रिंसिपल उनको कहे। अब यहाँ पर आपके पास वर्ड कोलेट है, ये आपको ऑलरेडी पता होगा। जब हमने क्या किया था, हम लास्ट I guess Saturday का सेशन था हमारा, करेक्ट स्पेलिंग्स के अंदर भी ये वर्ड आया था, तब मैंने वहाँ पे आपको मीनिंग बताया था। किसको याद है मीनिंग? कोलेट। ऑब्वियसली कोलेट का मतलब होता है इकट्ठा होना, कोलैबोरेट। तो यहाँ पर स्टूडेंट्स को बोला जा रहा है कि वो इकट्ठे हो जाएं प्रिंसिपल पे जब वो प्रिंसिपल उनको बुलाएगा। और ये कब होता है? मॉर्निंग असेंबली के टाइम पे ना। तो इसका मीनिंग क्या होता है? थिंग्स को असेंबल करना, इकट्ठा करना। डिस्क्राइब तो डिफाइन ही होता है। नरेट का मतलब होता है रीड करके बताना, एक इंसिडेंट को नरेट करना मतलब बताना। प्रिस्क्राइब, जनरली डॉक्टर्स मेडिसिन को प्रिस्क्राइब करते हैं ना, प्रिस्क्राइब का मतलब क्या होता है? सजेस्ट करना किसी को। जब आप किसी को कोई चीज़ सजेस्ट कर रहे हो आप उसको प्रिस्क्राइब भी तो कर रहे हो। आई होप आपको ये बात क्लियर थी, वर्ड्स बहुत सिंपल है। अब इसी के साथ हमारे पास I guess second last word है जो कि है गैरुलस। गैरुलस क्या होता है? ये एक एडजेक्टिव है। इसको आपको पता है, आ, गार्गल करते हैं। गार्गल क्या होता है? गरारे, आप एक सेंस में सपोज करो आपका गला खराब है तो आप गर्म पानी से जो गरारे करते हैं ना, वो गार्गल करना होता है। अब गार्गल का मीनिंग क्या है? आपको अपने थ्रोट से रिलेट कर रहे हो ना, थ्रोट से जब भी बात आएगी ना, आपके गले से रिलेटेड बात आएगी, मोस्ट ऑफ द टाइम वो वर्ड जो है ना वो साउंड करेगा टॉक के लिए। अब यहाँ पर गैरुलस का मतलब क्या होता है? एक ऐसा पर्सन जो बहुत ज़्यादा बोलता है, बहुत ज़्यादा, तो टॉकेटिव इसका क्या हो जाएगा? सिनोनिम। सेडेटिव्स क्या होते हैं? सेडेटिव होता है एक ऐसा, एक ऐसी मेडिसिन जिससे आप किसी को बेहोश कर रहे हो। ये कोकेटिव नहीं है, ये कोएक्टिव होगा। कोएक्टिव का मीनिंग क्या होता है? जब टू थिंग्स सेम टाइम पर एग्जिस्ट करें, कोएक्टिव। पॉजिटिव तो पॉजिटिव ही होता है, जो चीज़ बिल्कुल ठीक है, एक्यूरेट है, सही है आपके लिए, वो पॉजिटिव थिंग है, है ना। या कॉन्फर्मेशन भी हो सकता है पॉजिटिव का मीनिंग। जैसे आप कभी-कभी आपसे कोई बात करता है, आप उससे अग्री करते हो तो आप बिल्कुल क्या करते हो? पॉजिटिव।
मतलब आप उसको रिप्लाई देते हो पॉजिटिव, हाँ भाई यही बात है। तो पॉजिटिव का मीनिंग अग्री करना भी होता है। तो चलिए अब इसी के साथ हमारे पास लास्ट वर्ड है आज का, जो कि है टेंसिल। टेंसिल क्या होता है? टेंसिल है एक एडजेक्टिव, ये कभी-कभी नाउन फॉर्म में भी ऐसे ही मिलता है। इसका मीनिंग होता क्या है? एक ऐसा मटेरियल जो काफ़ी शाइनी है, चमकदार है। तो अब यहाँ पर आपको एक शाइनी को आप किससे राइम करोगे? टिंकल। टिंकल बेल पता है आपको? टिंकल बेल्स। टिंकल बेसिकली क्या होता है, जो साउंड होती है ना बेल्स की, बहुत हल्की सी साउंड आती है टिंकल करनी, वो टिंकल बेल्स होती हैं। टिन तो मटेरियल ही है, कलरफुल काफ़ी कलर से भरा हुआ, पर यहाँ पर तो शाइनी की बात हो रही है, और शाइनी को मैं समवट डेकोरेट भी कर सकता हूँ, है ना, डेकोरेशन से भी राइम करवा सकता हूँ। तो कोई एक ऐसी चीज़ जो काफ़ी शाइनी है वो काफ़ी कैसी है, वो काफ़ी डेकोरेटिव है। सिनोनिम क्या बनेगा इसका? बी ऑप्शन, वही इसका करेक्ट आंसर है। एंड आई गेस हमारे पास एक और होगा क्योंकि यहाँ पर 61 तक है। तो चलिए लास्ट वाला देखते हैं आज का हमारे पास क्या वर्ड है। लैबरिंथ। लैबरिंथ बहुत अच्छा वर्ड है, ये नाउन है। लैबरिंथ का मीनिंग क्या होता है, अब एग्जाम्पल के लिए मैं आपसे बात करता हूँ। ऐसे समझिए, द हॉल, सॉरी हॉल नहीं, बिल्डिंग की बात करते हैं। The building was a labyrinth, uh, just a second. The building was a labyrinth. It wasn't easy to find the exit. The building was a labyrinth. It wasn't easy to find exit. तो बात, बात बताइए इसका मीनिंग क्या होगा कि जो बिल्डिंग थी वो काफ़ी लैबरिंथ थी, उसमें हमें एग्जिट नहीं मिल रही थी। एग्जिट नहीं मिल रही थी तो बिल्डिंग कैसी थी, भूल भुलैया टाइप की है ना, काफ़ी भूल भुलैया वाली थी। तो इसका जो सिनोनिम होता है ना, जनरली सिनोनिम होता है मेज। मेज में क्या होता है, वो एक पजल्स करते थे ना, आपने देखी होगी, उसके अंदर हम रास्ते को फाइंड आउट करते थे एक डेस्टिनेशन से दूस-, दूसरे डेस्टिनेशन जाने के लिए। तो वो क्या होता है, वो लैबरिंथ ही होता है। अब यहाँ पे मीनिंग देख लेते हैं। रिगल, रिगल का मतलब होता है सर्कल में घूमना। पेसिंग, पेसिंग का मतलब होता है तेज तेज चलना। रोटेटिंग, वही रिगल वाली सेंस में गोल में ही घूमना। मीन डियरिंग का मतलब क्या होता है, मीन डियरिंग का मतलब होता है एक स्ट्रेट पाथ फॉलो ना करना, मतलब अपनी पाथ से भटके हुए रहना या आपको एक एक्यूरेट रास्ता ना मिलना, वो क्या बन जाएगा आपका, मेज ही तो हो गई। मेज में आपको रास्ता नॉर्मली नहीं दिखता ना, आपको हर एक पाथ को केयरफुली चूज करके निकलना पड़ता है। तो लैबरिंथ का सिनोनिम क्या बन जाएगा, मीन डियरिंग। और आपके पास यही इसका सिनोनिम है, बाकी के सभी तो antonyms बन जाएंगे। और इसी के साथ आपकी वीडियो आज की यहीं पर एंड होती है। I hope आपको यहाँ तक कुछ सीखने को मिला होगा। अगर आपको सीखने को मिला है तो प्लीज़ लाइक शेयर कमेंट किए बिना मत जाना। हमारे चैनल को भी सब्सक्राइब कर लो। अगर आपको अपनी नॉलेज को चेक करना है, आपको काफ़ी सारे क्विजेस को देखना है, तो हमारे टेलीग्राम ग्रुप को ज्वाइन कर लो। वहाँ पे आपकी क्वांट, रीजनिंग, इंग्लिश सब कुछ जज हो रही है। वहाँ पे हमारे पास डेली क्विजेज आते हैं, ज्वाइन कर लो। उसका लिंक आपको यहीं कहीं डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। अब मैं मिलूंगा आपके अपनी नेक्स्ट सेशन में, जिसमें हम मोस्ट प्रोबेबली रिमेनिंग synonyms की ही डिस्कशन करेंगे और नेक्स्ट वीक बात करेंगे antonyms की। तो मैं आपको मिलता हूँ अपने नेक्स्ट सेशन में। जितना हो सके उतनी प्रैक्टिस करिए, जितने वर्ड्स अब तक हमने कर लिए हैं इनको रीड आउट करते रहिए, ट्राई करिए आप खुद से मीनिंग्स को भी सर्च करें। और यहाँ तक मुझे आ ही गए हैं तो ये भी बताना कि आपके आउट ऑफ 20 कितने करेक्ट थे आज में और कितने ऐसे वर्ड्स थे जिनका मीनिंग आपको ऑलरेडी पता था। I hope आपको सीखने को बहुत कुछ मिला होगा। Thank you for joining, bye for now.